हाई गाईज गूड बॉर्णिंग कैसे हैं आप लोग आयोड बढ़िया होंगे जहां भी होंगे सुस्त होंगे मस्त होंगे जबर्दस्त होंगे तो गाईज जैसा कि आप देख रहे हैं हम स्रीरामलला अंतराश्टी ये एरपोर्ट आयुद्या है मैं है योगी जी आये दिखे गाईज पीछे में टर्मिनल बिल्डिंग के पास चलते हैं और दिखाते हैं वीडियो में बने रहे हैं जाइज देखिए जहां से एरफोर्ट का शाटिंग है रास्ता जाने का वहां हम दो राक्त है है ये सुल्टान पूर रास्ता हो गया तो गाईज चलिए देख किया भी स्रीराम अंतरष्टी एरपोर्ट का बोड लगा हुआ है आप देखते हैं देख सकते हैं तो रोड के बीच सेंटर में देखे कितना बढ़िया सब फूल गेरा गार्डन गेरा लग चुका है गाईज आप देखिए एक एक चीज बारिकी से हम आपको दिखाने की को कर रहे हैं प्रयास कर रहे हैं सब बीच में लाइट खंबा लग चुका है गाईज यह देखिए आपको जो सामने बिल्डिंग देख रहा है केंदर यह रिजर्ब पुलिसबल का है यह भी काम जो रोसोरो से चल रहा है एरपोर्ट के सिकुरूर्टी के परपस से यह यह बि इधर कंप्रीट हो चुका है जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं देखे गाईज आपको सामने भव्य और विशाल नजारा दिख रहा होगा जो की अयोद्या से रामलला अंतराष्टी एयरपोर्ट का टर्मिनल विल्डिंग है गाईज वीडियो में बने रही आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है देख ऊपर में देखिए सब लोहा का एंगल रखा हुए उसको अभी कभर करना बाकी है जैसे कि आप गेट से अंदर आईएगा अंदर में यह देखिए कितना बढ़िया आप सब पेंड लग यह जो सीधे रोड जा रहा है वह आपको चल रहा है और यह जो देख शुक आख देख रहा है इसमें अभी पार्क बना बनाया जाएगा सब दो गरें अलग रहा है देखिए यह सामने में बड़ा सा जो खाली यह देकर रहा है कंप डिल स्वत हो एक एक कलाकारी देखने पर कि हाँ कितना सुन्दर और कितना मस्त बन रहा है टर्मिनल बिल्डिंग आयोध्या यारपोट का गाई जे सामने देख रहे हैं ग्लास रखा हुआ है ग्लास वर्क भी बहुत पास्ट काम चल रहा है ग्लास भी लग रहा है तो देखिए अपना या आपको चारो तरफ से दिखाते हैं टर्मिनल बिल्डिंग कैसे दिख रहा है और कितना काम हो चुका है कितना काम बाकी है जैसे गुमज का काम जो बड़ा सा गुमज सामने फ्रंट पे है उसका अभी काम बाकी है गाईज आपको बता दूं बाकी और सब भी वर्क थोड़ा बहुत बाकी है गारड़न ओगेरा यह सब चीज रेड़ी हो रहा है देखिए या साइड से आपको कैसे दिख रहा है ईटीसी टाउर है के तरब से यह दिखा रहे हैं आपको तो गाई वीडियो में बने रही है देखिए यहां वरकर लोग सब रोड क्लिनिंग कर रहा है यह अपना फायर स्टेशन का दो गाड़ी है यह इधर लगा हुआ है तो गाड़ी और राइट साइड में भी लगा हुआ है तो अभी हम आगे प्रेशनल एरिया में गाइज चलिए वीडियो में बने रही है अभी आपको दिखाते हैं एपरोन के तरफ से टर्मिनल विडिंग का नजारा जो कैसे दिख रहा है यह अपना एटी सी टाउर हो गया यह जितना मिट्टी वाला एरिया देख रहे हैं यह सब अब इसमें फूल लगेगा देखिए पिछला वीडियो में आपको दिखाये थे फूल लग चुका है अब वाटर टेंकर लगा हुआ है क्यूरिंग के लिए क्यूरिंग भी हो रहा है फूल के पूल में तो गयज देखिए फॉल सेलिंग का काम चल रहा है और थोड़ा सा बचा हुआ है वर्क जैसा कि आप देख भी रहे हैं जितना पैनल है सब ग्लास लग चुका है पैनल में देखे गाइज यह एपरोन के साइड में दो गेट है पैसेंजर के लिए आने जाने के लिए देखिए उस गेट का कितना सुन्दर डिजाइन है कितना अच्छा दिख हई चुका है हमने आपको गाइख देख रहे हुँआ हुआ जैसा कि आप भी मिनल लूर्डिंग के पास है वे आप अप चलते हैं अदर जैसा कि अदुत नजारा चुझञा तेख रहे हैं plus दाला के आयोद्या नगरी में एयोद्या पावन धाम में यह भव्य निर्मान एरपोर्ट बन रहा है सिराम अंतराष्टी एरपोर्ट के नाम से जाना जाएगा यह एरपोर्ट आज के दिनांक दो बारा दो हजर तेश को मनिय यूपी के सी एम हिंदु युवा समराथ स्री आदिप के नाथ लोगी जी आये हुए थे चलिए गाईज वीडियो में बने रही है अभी आप फूले चलते हैं टर्मिनल बिल्डिंग के पास चलिए गाईज आप को दिखाते हैं अंदर का नजारा तो गाईज हम अभी प्रॉन साइट से टर्मिनल बिल्डिंग के अंदर जा रहे हैं देखिए पूरा गमला राखा हुआ है फूल उसमें लगा हुआ है यहां से अंदर आएं अंदर देखिए आप कितना मस्त हैं सब सजा के रखे हैं लोग फूल हो गेरा गमला देखिए टाल्स हो गेरा मारबल हो गेरा यह सब चीज accompany तर्मिनल बिल्डिंग के देखिए वोट्स लगा हुआ है मर्यादा पूर्सुतम सेरी राम इंटरनेशनल एयर पोटा योद्या के निर्मान की समिक्षक बैठा देखिए यह सब यह सी का पॉइंट है उपर सेलिंग लग चुका है फॉल सेलिंग देखिए चारो तरफ से आपको हम दिखाते हैं तर्मि अपना टर्मिनल बिल्डिंग बनेगा यह सब देखिए लगा हुआ है कि गाइज आपको दिखाते हैं यह जो में सेंपल रखा हुआ है ठीक इसी के जैसे प्रॉंड देख रहे हूं गया पीछे प्रॉंड है यह गार्डेन है आगे से आपको दिखाते हैं कैसा दिखेगा अयुद्या स्रीरामडला अंतरष्टी एयरपोर्ट बनके इसी धांचे पर तयार हो रहा है गाइज एक चीज देखिए जो भी इस वीडियो में आपको दिख रहा है सेम ऐसा ही एयरपोर्ट का बनेगा देखिए में इधर से इंट्रेंस ऐसा ही आपको दिखेगा बीच में सेंटर में वह अभी को मसा काम चल रहा है और पार्किंग और यह सब चीज देख रहे है आप सेम ऐसा ही बनेगा देखिए गाइज यह सब मसीन और रखा हुआ है बैक चेकिंग वाला मसीन है यह इधर ग्लास वर्क चल रहा है गाइज यह जो आप बॉर्ट देख रहे हैं इधर बात्रों वेरा का यह सब चीज बना हुए है, देखिए गाइज अभी ट्लास जो है, वो यहाँ पे लग रहा है, दिख रहा होगा, देखे गाइज, यह जो बड़ा सा गुमज है, उसको कबर किया गया है, देखिए यहीं वाला बड़ा सा गुमज है, जो आपको डमी जो बनके रखा हुआ है उसमें भी आपको आपको दिखाये हैं देखिए फ्रंट साइट से कैसा भी हुआ रहा है कि फ्रंट साइट का एरियम है अभी हम फ्रंट साइट से आ गया है में गेट के तरफ से आ गया है देखिए ये में गेट का ये नजारा है जो आप देख रहे हैं इसमें टोटल तीन गेट है गाईस जो यह गेट आपको सामने दिख रहा है एक एक चीज देखिए एक एक पैनल में गलास लग रहा है और सब भी काम हो रहा है देखिए यह फर्स्ट गेट हो गया हुसा है इदर राईट साइट में एक सेकेंग घेट है और यह और मैटकों पढ़ा है तर्डाय फाल सक्ष कुर्ट कि यह कहता है विक्र एय्ट मेट्वाइट keeping जो लिफ्ट सिस्टम बना हुआ है, दो दो बैग का जो रखके घूमता है ऐसे, चेकिंग के परपस से, दो ऐसा बना हुआ है गाइस, देखिए एक जो सामने अभी देख रहे हैं, काम चल रहा है, मिस्तिरी काम कर रहे हैं अभी, देखिए इधर साइड में भी है, ऐसा दो बना ह है, देखिए अभी इलेक्ट्रिक का भी कुछ काम चल रहा है, गाइस, एक एक चीज आपको टर्मिनल बिल्लिंग का दिखा रहा हूँ, कोई भी चीज मिस्त नहीं हो, वीडियो में, जैसा कि आप लोग बहुत कॉमेंट कर रहे थे, कि हाँ टर्मिनल बिल्लिंग का वीडिय दिखाईए कितना काम हुआ है, तो गाइस, जैसे कि देखिए हम अभी आ गए है अपरों साइड में, यह अपना सामने एटी सी टावर भी दिख रहा होगा, गाइस, इदर क्लीन होगेरा सब कर दिया गया है, गाइस, गाडन होगेरा भी अभी सामने से दिख रहा है, अपर टर्मिनल विल्डिंग का, कमेंट में जरूर बताईए है गाइस कि कैसा लगा विडियो आपको, एटी सी टावर होगया गाइस, यह अपना फायर पिट, फायर स्टेशन होगया, जो गाइस, अपना न्यू एपरों आया था, वो आप सामने देख रहे हैं, यह न्यू एपर अब यह अजिशो वो दिखा सके हैं अभी हलीकौप्टर आचुका है, देखिए गाइस, अभी हलीकौप्टर अक्रों में आ चुका है, जैसा गी आप देख रहे हैं, जूंद कर को भी दिखा हैं आपको, देखिए कैसे लेंड करता है, हलीकौप्टर अईद्द्याई eयर लीपोट से योगी बबाग वाला है यालिकाप्टर नहीं आए है कि एक और है जैसा कि देखिये और योगी बबाग का भी हलीकॉप्टर आ चुका है आपको जूंग करके दिखा रहे हैं गिरुवा कलर का वो जिस सीट पर बैठके हैं गिरुवा कलर का उस पर टावल लगा हुआ रहाता है गाई देखिए आपको वीडियो में दीख भी रहा है सिमिनल वाला जल को दूआ है वह चोड़ती जाए लोग आई अभी अपना एप्राउन में लेकप्टर योगी बाबा कहा चुका है देखिए धीरे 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 करके अप्राउन में टाच हो जाएगा अब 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 और चुना निकल चुका है अब बाबा को रिजित अन्दर जाना चारो तरब से पुलिस गेरा बंदी बनाये हुए हैं देखिए गाई अब ही मोईना अब्धा करके तूर से वीडियो बनाया है इसके लिए अच्छा भी नहीं आ रहा है लेकिन प्रयास किये हैं कि यहां जो जितना हो सके उतना आपको वीडियो में दिखाएं वीडियो में कवर करें देखिए गाईज अभी जो भी बाबा बैठ चुके हैं हेलिकप्टर में उनके सुरक्चा कर्मी जो हैं वह अब अला घाट रहे हैं लो ताकि हेलिकप्टर अब उड़े चलिए गाईज वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्क्राइब किजिए लाइक किजिए कमेंट किजिए जैश ये राम से कमेंट में भर दीजिए गाईज जो भी वीडियो जिस तक पहुंचे कमेंट में जरुर लिखे गाईज ढ 이렇게 हा दोनों चलू ओ चुका है जैसा कि आप देख रहे हैं है अभी हली कपतर उडान भरने के लिए इड़ी है गाईज यहां से हली कपतर अब लखना उजाएगी लखना उजाने के लिए ये दोनों हेलिकप्टर स्टार्ट हो चुगा है गाईज जैसा कि आप देख रहे हैं गाईज वाइट वाला में जोती राज शिंधिया जी आए हुए हैं वो बैठे हुए हैं और ये जो हरा वाला देख रहे हैं हेलिकप्टर इसमें हमारे यूपी के सी-म अदर्निय योगी बाबाजी बैठे हुए हैं और साथ में जनरल बीके सिंग जी भी आई हुए हैं आयुद्ध्या एरपोर्ट मोहायना करने के लिए टर्मिनल बिल्डिंग का अदुबुत नजारा देखने के लिए क्या क्या हुआ है और कैसे काम चल रहा है इस देखिए अभी वाइट वाला ह हेलिकप्टर देरे उठ गया उपर की तरफ उठ रहा है इतना उड़ता है गाईज क्या बता है हम पिछला वीडियो बनाने के चक्कर में डश्ट से भर गया थे जहां से उड़ा है उस वहीं पर ठीक उसी के सामने हम खड़े थे शॉट वीडियो भी आप देखे होंगे कही देखे उड़े वायट वाला तो चला गया अभी योगी बबावल हेलिकप्टर उड़ने के लिए तैयार है देखिए योगी बबावल अभी हेलिकप्टर उड़ गया इसे सीधा घुमाके देखिए गाइज देख रहे हैं जै शेराम जै हो योगी बबा की हर महादेव गाइज दिल खुश हो जाता है योगी बबा का दर्सन्द हो गया आज धन्न हो गए गाइज आई ओप विडिव आप लोगो अच्छा लगा होगा विडिव अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए चैनल पर नए है जो सब्कॉयब चैनल को सब्क्राइब कीजिए, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए लभी वाल, जैसे राम, हर हर महादेव, स्वस्त रहिए, मस्त रहिए, जहां भी रहिए, जब दस्त रहिए, लभी वाल, बाई बाई